सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा षष्ठी का द्वादश पाठ है दसमः त्वमसि, दसवें तुम हो। इसकी हम पहले संस्कृत पढ़ते हैं, उसके बाद इसका अर्थ जानेंगे कि इसमें, इस कहानी में बताया क्या गया है। एकदा दस बालकाः स्नानाय नदी में गच्छन्। एक बार दस बालक स्नान के लिए नदी पर गए थे। ते नदी जले चीरम स्नानम अकुर्वन्। ते माने वे सब नदी जल में, नदी के पानी में, चीरम का अर्थ होता है बहुत देर तक स्नान करते रहे। ततः तेह तितरवाह पारम गता। उसके बाद वो तैरकर पार हो गए। कहने का अर्थ है कि नदी से वो बाहर निकल आए। तदा तेषाम नायक है पृच्छत। तब उस, उनमें से नायक ने पूछा। नायक का अर्थ होता है जो सबसे बड़ा होता है और जो लीडर होता है उसको नायक बोलते हैं। उसने पूछा, अपि सर्वे बालकाः नदीम उत्तीर्णाः, क्या सभी बच्चे नदी पार कराए हैं? कहने का अर्थ ये हो गया कि उसने पूछा अन्य बालकों से कि क्या सारे बच्चे नदी में से निकल आए हैं या कोई रह तो नहीं गया है। इस प्रकार से उसने शंका के साथ या संदेह के साथ अन्य अपने जो दोस्त थे उनसे पूछा। तदा कश्चित बालकः अगणयत। तब किसी बालक ने उनको गिना। एकः द्वौ त्रयः चत्वारः पंच षट् सप्त अष्टौ नव इति। इस प्रकार से उसने गिना। संख्यावाचक दो शब्द होते हैं, उस प्रकार से उनको गिना कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, ऐसा। सह स्वम न गणियत। स माने वह, स्वम का अर्थ होता है अपने आप को उसने नहीं गिना। उसने गिना, नौ तक गिना, और वो गए कितने थे नहाने के लिए? वो दस बच्चे नहाने के लिए गए थे, लेकिन उसने अपने आप को नहीं गिना। अतः सह अवदत, अतः माने इसलिए वह बोला, नव एव सन्ति, नौ ही हैं, दसमह न अस्ति, दसवां नहीं है। उसने अपने आप को तो गिना नहीं, तो हम अपने आप को नहीं गिनेंगे तो अपने जो सामने होंगे वो नौ ही आएँगे ना, क्योंकि नौ वो हो गए और एक गिनने वाला होगा, दस हो गए। वो अपने आप को गिन नहीं रहा था तो बोला कि हम तो नौ ही हैं, दसवां नहीं है।
अपरः अपि बालकः पुनः अन्यान बालकान अगणयत। फिर दूसरे किसी ने पुनः से, पुनः का अर्थ होता है दोबारा से उन बच्चों को गिना। तदा अपि नव एवासन, तब भी वो नौ ही थे। आसन का अर्थ होता थे। नौ क्यों थे? क्योंकि बार बार जो बच्चे थे वो अपने आप को नहीं गिन रहा था। जो भी बच्चा गिन रहा था वो अपने आप को नहीं गिन रहा था, वो दूसरे को गिन रहा था, सभी को, और अपने आप को छोड़ देता था। अतः ते निश्चयम अकुर्वन् यत दसमः नद्यां मग्नः। तब उन्होंने निश्चय किया कि जो दसवां जो था वो नदी में डूब गया है। मग्न का अर्थ होता है डूब गया। उनको लगा कि क्या हो गया है, दसवां नदी में डूब गया है। ते दुखितः तूष्णीम तिष्ठन, वो दुखी होकर के चुपचाप वहाँ पर बैठ गए। तूष्णीम का अर्थ होता है चुपचाप बैठना और दुखिता का अर्थ होता है दुखी होकर के। वो दुखी होकर के सभी वहीं पर चुपचाप बैठ गए। तदा कश्चित पथिकः तत्र आगच्छत्। तब, तदा माने तब, कश्चित माने कोई, पथिक माने राहगीर, जो रास्ते से जाता है ना उसको राहगीर बोलते हैं, पथिक बोलते हैं, वो वहाँ से गुजरा। सह तान बालकान दुखितान दृष्ट्वा अपृच्छत। तब उन बच्चों को दुखी देख करके उसने पूछा। उन्होंने बच्चों को दुखी देखा और उसे दृष्टवा माने देख करके अपृच्छत माने पूछा, बालकाः, हे बच्चों, युष्माकं दुखस्य कारणं किम, तुम्हारे दुख का कारण क्या है? कहने का अर्थ है कि तुम्हें किस बात का दुख है। बालकान नायक है कथ्यत, बालकों के नायक ने कहा, बालकों को का जो लीडर था, जो बालकों में सबसे बड़ा था या जो चालाक था, उसने कहा, क्या कहा? वयम दस बालकाः स्नातुम आगता, हम दस बच्चे स्नान के लिए आए थे। वयम माने हम सब, हम सब दस बच्चे स्नान के लिए आए थे। इदानीम नव एव स्म, लेकिन अब, इदानीम का अर्थ होता है अब, अब क्या है, नौ ही हैं। एक है नद्याम मग्न इति, एक नदी में डूब गया है। मग्न का अर्थ होता है डूब जाना, इति माने ऐसा। पथिक तान अगणयत, पथिक ने उनको गिना। पथिका माने जो रास्ते से जो व्यक्ति जा रहा था, जो उनको देख करके, दुखी देख करके वहाँ पे आया था, उस व्यक्ति ने उनको गिना। तत्र दस बालका एव आसन, तब उसने देखा कि वहाँ पे तो दस ही बच्चे हैं। सह नायकम आदिशत त्वम बालकान गणीय, तब नायक को उसने आदेश दिया कि तू बच्चों को गिन। उस व्यक्ति ने, नायक जो था, बच्चों का नायक था, उस नायक को बोला कि तू उनको गिन। सह तु नव बालकान एव गणयत, उसने भी नौ ही बच्चों को गिना, क्योंकि वो अपने आप को नहीं गिन रहा था बार बार। तदा पथिक अवदत, तब पथिक बोला, दसमः त्वमसीति, दसवें तुम हो। वो बोला कि हम तो नौ ही हैं। तब उस पथिक ने कहा, उस व्यक्ति ने कहा कि दसवें तुम हो। ततः श्रुत्वा प्रहृष्टा भूत्वा सर्वे गृहम आगच्छन्। तब सारे खुश होकर के खुशी खुशी क्या आ गए, घर को आ गए। इसी प्रकार से ये जो पाठ था ये पूरा हो गया है। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।